Hello friends, welcome to my channel Anurag Yt edit. आज हम प्राविधिक कला, जो कि कक्षा 12 के लिए एक प्रमुख टॉपिक है, निरूपक भिन्न। जो हमारा प्राविधिक कला का एग्जाम है वो 22 फरवरी 2023 को होना सुनिश्चित है। तो इससे इम्पोर्टेंट एक क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में हर बार पूछा जाता है। टॉपिक का नाम है निरूपक भिन्न। सबसे पहले जो हमारा निरूपक भिन्न है इसको हम आर एफ से भी प्रदर्शित करते हैं, आर एफ। और निरूपक भिन्न का जो सूत्र होता है वो होता है चित्र की दूरी बटे वस्तु की वास्तविक दूरी। और जो निरूपक भिन्न की इकाई होती है वो कोई भी इकाई नहीं होती, निरूपक भिन्न की कोई भी इकाई नहीं होती, किंतु जो निरूपक भिन्न की इकाई रखी जाती है वो समान रखी जाती है। अर्थात यदि इस तरफ सेंटीमीटर है तो इधर मीटर दिया है तो ये जो इकाइयाँ हैं ये दोनों तरफ हम समान रखेंगे। अर्थात इस तरफ सेंटीमीटर रखेंगे तो दूसरी तरफ भी सेंटीमीटर भी रखेंगे। किंतु जब हमारा आर एफ अर्थात निरूपक भिन्न निकल के आएगा तो उसकी जो इकाई होगी उसमें इकाई में हम कुछ भी नहीं लिखेंगे। तो शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि पाँच मीटर को पाँच मीटर को दो सेंटीमीटर प्रदर्शित करने वाली मापनी का निरूपक भिन्न क्या होगा। तो सबसे पहले इधर हम इनकी इकाई देखेंगे, ये सेंटीमीटर में दिया है और इधर मीटर में दिया है। तो जो सेंटीमीटर है वो इस तरह पहले लिखेंगे, छोटा वाला दो सेंटीमीटर बराबर इधर आ जाएगा पाँच मीटर। और हमें ज्ञात है कि एक मीटर बराबर होता है सौ सेंटीमीटर। तो यहाँ पे मीटर का मान चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा दो सेंटीमीटर बराबर पाँच इंटू मीटर में हो जाएगा सौ का गुणा और सेंटीमीटर। तो ये हो जाएगा दो सेंटीमीटर बराबर पाँच सौ सेंटीमीटर। अब दो को इधर हम भाग में लाएंगे, इधर बचेगा एक सेंटीमीटर बराबर पाँच सौ बटा दो। दो को भा, दो का भाग पाँच सौ में करेंगे तो ये ढाई सौ बार में कट जाएगा, ये हो गया। तो जो हमारा आर एफ निकल के आया, जो हमारा मान निकल के आया वो आया एक बराबर ढाई सौ के। ये हमारा मान निकल के आया एक बराबर ढाई सौ के। तो जब हम इसका आर एफ निकालेंगे तो आर एफ का सूत्र होता है वस्तु की दूरी बटे मानचित्र की दूरी। तो जो ये एक निकल के आता है ये वस्तु की दूरी होता है, और जो इस तरफ मान निकल के आएगा वो हमारा मानचित्र की दूरी होगी। तो जो अंश में मान रखा जाता है निरूपक भिन्न निकालते समय वो हमेशा एक ही होता है। तो ये एक ऊपर रखा जाएगा अंश में, और बटे में जो इस तरफ मान निकल के आता है वो रखेंगे, अर्थात इसमें आया है ढाई सौ। तो ये हो गया हमारा निरूपक भिन्न। निरूपक भिन्न निकल के आया एक बटा ढाई सौ। ये हमारा हो गया पहला क्वेश्चन। बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ।
दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि पाँच सेंटीमीटर को तीन मीटर प्रदर्शित करने वाली मापनी का निरूपक भिन्न क्या होगा? तो ये दिया है पाँच सेंटीमीटर बराबर तीन मीटर और हमें ज्ञात है कि एक मीटर बराबर होते हैं सौ सेंटीमीटर। तो जो इस तरफ मीटर में मान दिया है इसको सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच सेंटीमीटर बराबर तीन इंटू सौ। तो ये आ गया हमारा पाँच सेंटीमीटर बराबर इधर मान हो जाएगा तीन सौ के। अब पाँच को हम इस तरफ भाग में भेजेंगे तो इधर बचेगा एक सेंटीमीटर बराबर तीन सौ बटे पाँच। पाँच का भाग तीन सौ हम करेंगे तो पाँच छक्का तीस अर्थात साठ बचेगा। तो ये हमारा मान निकल के आया एक बराबर साठ के। तो जब हम इसका आर एफ अर्थात निरूपक भिन्न निकालेंगे तो होता है वस्तु की वास्तविक दूरी बटे मानचित्र की दूरी, और अंश में हमेशा मान ये एक रखा जाता है तो ये ऊपर रहेगा एक बटे हर में आएगा ये यो ये जो साठ मान के निकल के आया अर्थात मानचित्र की दूरी, तो ये हो गया साठ। तो ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया एक बटे साठ। ये हमारा हो गया निरूपक भिन्न। अब पढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की ओर। तीसरा क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि एक मीटर बराबर ढाई सेंटीमीटर, ढाई सेंटीमीटर प्रदर्शित करने वाली मापनी का निरूपक भिन्न क्या होगा? तो ये हमारा इस तरफ सवाल कर कर हल करेंगे तो ढाई सेंटीमीटर लिखेंगे बराबर एक मीटर, और हमें ज्ञात है कि जो एक मीटर का मान होता है वो होता है सौ सेंटीमीटर के। तो इधर मीटर का मान पहले चेंज करेंगे अर्थात दोनों की इकाइयाँ सेम करेंगे तो ये हो जाएगा ढाई सेंटीमीटर बराबर एक इंटू सौ। ये हो गया ढाई सेंटीमीटर बराबर सौ के। अब इस ढाई को हम इसमें इस तरफ भेजेंगे तो इधर बचेगा एक सेंटीमीटर बराबर सौ बटे ढाई के। जब इधर दशमलव हटाएंगे तो ऊपर एक जीरो बढ़ जाएगा, अर्थात इसका मान हो जाएगा एक सेंटीमीटर बराबर एक हज़ार बटा पच्चीस। अब पच्चीस का भाग एक हज़ार में करेंगे तो पच्चीस चौको सौ अर्थात इधर आ जाएगा चालीस, तो ये हो जाएगा एक सेंटीमीटर बराबर चालीस। जो इसका इसका जो निरूपक भिन्न निकल के आएगा अर्थात आर एफ निकल के आएगा वो आ जाएगा, अंश में मान रखेंगे एक तो ऊपर हो गया एक बटे हर में मान रखेंगे चालीस, तो ये हो गया एक बटा चालीस। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया एक बटा चालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि सेकेंड टाइप का होता है, ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इसे जरूर देखें। क्वेश्चन नंबर फोर का नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हमारा कि चार वर्ग सेंटीमीटर बराबर जो है वो चौंसठ वर्ग मीटर को प्रदर्शित करता है, इसका निरूपक भिन्न क्या होगा? तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे ये वर्ग सेंटीमीटर दिया है और इधर वर्ग मीटर दिया है। तो जब वर्ग होता है तो ये किसी का एरिया दिया होता है। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन करने के लिए उस, उस जो ये मान दिया होता है इसका हम स्क्वायर रूट करेंगे। तो चार का स्क्वायर रूट करेंगे तो आ जाएगा दो, तो ये हो जाएगा हमारा दो सेंटीमीटर बराबर, और चौंसठ का स्क्वायर रूट करेंगे तो आ जाएगा आठ, तो ये हो जाएगा आठ मीटर के। अब हमारा ये सवाल है रेडी हो चुका है, पिछले क्वेश्चनों की तरफ सेम प्रोसेस से अब करेंगे। तो जो मीटर में है हमें ज्ञात है कि एक मीटर का मान जो होता है वो सौ सेंटीमीटर के बराबर होता है। तो ये हो जाएगा हमारा दो सेंटीमीटर बराबर आठ इंटू सौ के, और फिर उसके बाद दो सेंटीमीटर बराबर ये हो गया आठ इंटू सौ गुणा करेंगे तो आठ सौ हो जाएगा। इस दो को हम इस तरफ भेजेंगे तो ये हो जाएगा एक सेंटीमीटर बराबर आठ सौ बटा दो। अब दो का भाग आठ सौ हम करेंगे, दो चौको आठ अर्थात आ गया चार सौ। जो हमारा मान निकल के आया वो निकल के आया एक बराबर चार सौ के। और इसका जो निरूपक भिन्न अर्थात आर एफ जो निकले निकल के आएगा वो अंश में मान रखा जाएगा एक, अर्थात एक बटा, और जो इस तरह मान निकल के आया है वो रहेगा मानचित्र की दूरी अर्थात चार सौ। ये हमारा राइट आंसर होगा, निरूपक भिन्न निकल के आया एक बटा चार सौ। तो इस क्वेश्चन में सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ध्यान रखने की हो जो इसकी यूनिट दी हुई है अर्थात इकाई, यहाँ पे वर्ग सेंटीमीटर दिया है और इधर हमारा वर्ग मीटर दिया है। तो जब वर्ग में कोई चीज़ दिए हुए थे हुए हुए दिया हुआ हो तो उसका सबसे पहले स्क्वायर रूट निकालेंगे। तो चार का स्क्वायर रूट निकालेंगे इधर तो दो निकल के आएगा और चौंसठ का स्क्वायर रूट निकल निकल के आएगा आठ। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो हमारा नौ वर्ग सेंटीमीटर है, नौ वर्ग सेंटीमीटर वो एक सौ चवालीस वर्ग मीटर को प्रदर्शित करता है। तो इस क्वेश्चन में देखेंगे कि यहाँ पे वर्ग सेंटीमीटर और इधर वर्ग मीटर दिया हुआ है, अर्थात ये एरिया दिया है। तो इसको सबसे पहले स्क्वायर रूट निकालेंगे तो नौ का स्क्वायर रूट निकल के आएगा तीन, तो ये हो गया तीन सेंटीमीटर। और एक सौ चौवालीस का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो आ जाएगा बारह, बारह मीटर। अब ये हमारा सेम क्वेश्चन हो गया। तो अब इसको करने के लिए सबसे पहले ये जो मीटर दिया है इसको सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा तीन सेंटीमीटर बराबर बारह इंटू सौ, तो ये हो जाएगा तीन सेंटीमीटर बराबर बारह सौ। अब तीन को इस तरफ भेजेंगे तो आ जाएगा एक सेंटीमीटर बराबर बारह सौ बटा तीन। अब तीन का भाग बारह में करेंगे तो तीन चौको बारह, तो इसका जो मान निकल के आया वो आया एक बराबर चार सौ के।
और निरूपक भिन्न जब आर एफ निकालेंगे तो वस्तु की दूरी रखेंगे, अर्थात अंश में हमेशा एक रखा जाता है तो एक हो जाएगा, और हर में जो इस तरह मान निकल के आया वो रखेंगे अर्थात चार सौ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एक बटा चार सौ। ये हो गया हमारा निरूपक भिन्न अर्थात आर एफ से संबंधित दो टाइप के क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में दो में से एक जरूर पूछा जाएगा एक नंबर का। तो आर एफ से ये आर एफ से रिलेटेड और कुछ प्रमुख बातें हैं। जो आर एफ होता है उसका जो अंश का मान होता है, अंश का मान हमेशा एक रखा जाता है, अर्थात निरूपक भिन्न का अंश जो होगा वो हमेशा एक रहेगा, और जो हर का मान रहता है निरूपक भिन्न का वो अंश से बड़ा रहेगा। अर्थात अगर ये मान लीजिए सवाल दी कोई निरूपक भिन्न है एक बराबर ढाई सौ के, तो जब इसका निरूपक भिन्न निकालेंगे तो ये हो गया चित्र की दूरी अर्थात एक बटा वस्तु की वास्तविक दूरी रखेंगे ढाई सौ, ये हो गया। तो जो हमारा अंश रहेगा निरूपक भिन्न निकालते समय वो हमेशा एक रहेगा। तो ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है कि निरूपक भिन्न में जो अंश का मान रहता है वो कितना होता है, तो अंश का मान हमेशा एक रखा जाएगा और जो हर का मान होता है वो हमेशा अंश के मान से बड़ा होता है, अर्थात अंश एक है और ये देखिए ढाई सौ दिया है तो हर का मान बड़ा हुआ और अंश का मान छोटा होता है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है कि जो निरूपक भिन्न में अंश का मान हर से बड़ा होता है या छोटा होता है, तो अंश का मान पूछे तो अंश का मान छोटा होगा और हर का मान पूछे तो हर जो है वो बड़ा होगा अंश से। ये हो गया हमारा निरूपक भिन्न टॉपिक कंप्लीट होता है। यदि आपका कोई समस्या हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, और यदि पीडीएफ आपको चाहिए तो टेलीग्राम में सर्च करें Anurag Anurag Y T edit, Anurag Y T edit search करके आप टेलीग्राम चैनल मेरा ज्वाइन कर लें, वहाँ पे पीडीएफ अपलोड हैं और पीडीएफ आप पढ़ सकते हैं। धन्यवाद फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।